Friends, neet 2022 के Application form रिलीज़ हो चुके हैं। कुछ कैंडिडेट्स के अंदर डाउट था, उन्होंने क्वेश्चन पूछा था, वो हम सारा डाउट लेंगे। और इसके अलावा मैं कुछ बातें बताऊंगा जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, आपके सिलेक्शन से रिलेटेड इंफॉर्मेशन है, क्योंकि last year one to one consultation में मेरे टेलीग्राम में बहुत सारे कैंडिडेट्स ने ये इशू फेस किया है, इसलिए मैं ये आपको पहले से बता देना चाह रहा हूँ। दोस्तों, पहला ये जो क्वेरी है कैंडिडेट्स की कि प्राइवेट के जो स्टूडेंट हैं वो एलिजिबल हैं। जी, एलिजिबल बिल्कुल हैं। और ये क्या कहते हैं, आ, इसका केस चल रहा था सुप्रीम कोर्ट में, बहुत सालों से चल रहा है, इसका कुछ हुआ नहीं है, तो फ़िलहाल आप एलिजिबल हैं और कोई इसमें दिक्कत नहीं है। इसका केस भी काफ़ी दिनों से चल रहा है, तो आराम से आप भर सकते हैं। ओपन स्कूल वाले भी इसी तरह से भर सकते हैं, एडिशनल बायोलॉजी सब्जेक्ट वाले भी अभी एलिजिबल है। तो ये तीनों कैटेगरी के जो भी कैंडिडेट्स हैं, ओपन स्कूल हो गया, प्राइवेट हो गया या फिर एडिशनल बायोलॉजी, ये सारे एलिजिबल हैं। ठीक है। दूसरा इंपॉर्टेंट बात ये है कि अगर आप किसी कैटेगरी से आते हैं तो आप ये पता कर लीजिए कि सेंट्रल में आप किस कैटेगरी के आते हैं। अगर ओबीसी एनसीएल में आते हैं, जनरल ईडब्ल्यूएस में आते हैं, एससी में आते हैं, एसटी में आते हैं या फिजिकली हैंडीकैप्ड में आते हैं, तो आपके पास वो प्रॉपर डॉक्यूमेंट होना चाहिए। ठीक है। लास्ट ईयर क्या हुआ था, एक बच्चा जिसके 701 आउट ऑफ 720 थे, मेरे पर्सनल वन टू वन टेलीग्राम में था वो, और हम लोगों ने बहुत कोशिश की क्योंकि उसे बाद में पता चला कि वो ओबीसी एनसीएल में आता है, उसने जनरल फिलअप कर दिया था, तो उसे लगा कि ओबीसी एनसीएल में अगर वो आता तो उसको एम्स न्यू दिल्ली मिल जाता। तो हमने बहुत कोशिश की थी, मैंने भी मेल किया था एनएमसी को, एमसीआई, एमसीसी को कॉल भी किया था, उसने भी बहुत सारे मेल किए थे, लेकिन कुछ हुआ नहीं। वहाँ पे कैटेगरी चेंज हो सकती है, लेकिन unreserved to means reserve to unreserved convert हो सकती है। मीन्स गलती से आपने, आप जनरल के हैं और आपने एस सी एस टी या ओबीसी डाल दिया है या ईडब्ल्यूएस डाल दिया है, तो आप जनरल में आ सकते हैं during counselling all India quota. लेकिन अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं, आपने जनरल डाल दिया है, तो जनरल से ओबीसी नहीं आ सकते हैं, ये ध्यान रखिएगा। ठीक है। तो reserve category to unreserved category possible है, लेकिन unreserved category to reserve category during counselling possible नहीं है। तो पहले से ही आप डिसाइड कर लीजिए, आप ओबीसी एनसीएल में आते हैं तो उसका सर्टिफिकेट डाल दीजिए, ईडब्ल्यूएस में आते हैं तो उसका सर्टिफिकेट जिस फॉर्मेट में बुकलेट में है उसी फॉर्मेट में उसको डालिए। इसी ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसी के बेस पे आपका Final Selection होता है। तो अभी ये गलतियां बिल्कुल मत करिएगा, खासकर अपने सर्टिफिकेट से रिलेटेड, क्योंकि यही एक इम्पॉर्टेंट बात है। बाकी तो जो भी है वो एलिजिबिलिटी सारा वही है जो पिछले साल का था। एम्स की भी एलिजिबिलिटी वही है, एनटीए ने इस बार neet की ही एलिजिबिलिटी को बताया। तो ये सारे पॉइंट इंपॉर्टेंट है और फाइनल जो इम्पोर्टेंट, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट पॉइंट यही है कि आपके पास जिस कैटेगरी में आते हैं उसी का सर्टिफिकेट डालिए, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके Final Selection के लिए, वरना ऑल इंडिया कोटा की काउंसलिंग में फिर से आपको प्रॉब्लम हो सकती है। That's all.